दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज हम आपको दिखा रहे हैं Hyundai Alcazar 2021 diesel automatic का एक Drive review. अगर आपको इस गाड़ी की या किसी भी Hyundai की गाड़ी की इंक्वायरी करनी है तो आपको किसे कांटेक्ट करना है, मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दिया है। और आज हम आए हैं सनराइज Hyundai।
तो सबसे पहले आपको दिखा देते हैं इसका इंजन बे। ये आप देख सकते हैं डीजल इंजन 115 पीएस की पावर शेयर किया जाता है क्रेटा और सेल्टोस के साथ। तो चलाते हैं और आपको बताते हैं, क्योंकि आप लोगों के काफ़ी सारे सवाल आ रहे थे इस इंजन को रिलेटेड। तो देख सकते हैं आप ड्राइवर सीट के ऊपर आ चुके हैं हम और अपने एनालिसिस को कुछ क्राइटेरियाज में बांटेंगे, जैसा कि हमारे पुराने व्यूअर्स जानते ही हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे विजिबिलिटी एस्पेक्ट की, क्योंकि गाड़ी में बैठते ही ये एक ऐसा एस्पेक्ट है जो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है गाड़ी के साइज़ को देखते हुए। और इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि विजिबिलिटी एस्पेक्ट में गाड़ी काफ़ी अच्छी है। क्यों कह रहा हूँ, आप भी देख लीजिए, यहाँ पे मेरे को बोनट विजिबल हो रहा है। उसके अलावा अगर बात करूँ तो ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम दिए गए हैं जो मेरी विजिबिलिटी को और एनहांस कर रहे हैं और मेरे कॉन्फिडेंस को बढ़ा रहे हैं, ये आपने देखा। उसके अलावा DRVM का फीचर प्रोवाइडेड है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो विजिबिलिटी एस्पेक्ट में मेरे को एक कॉन्फिडेंस प्रोवाइड करके जा रही हैं। चलिए अब बात कर लेता हूँ मैं नेक्स्ट एस्पेक्ट की, जो कि है इस गाड़ी के अर्गोनॉमिक्स। दोस्तों अर्गोनॉमिक्स बिल्कुल भी चेंज नहीं हुए हैं। अगर मैं क्रेटा से बात करूँ, और रिसेंटली आपने मेरा Alcazar पेट्रोल का भी एक Drive review देखा था, आप में से कोई अगर इंटरेस्टेड है तो उसे भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। और अर्गोनॉमिकली मेरे को गाड़ी में कोई इशू देखने को नहीं मिला है और ये काफ़ी अच्छी बात बन जाती है because गाड़ी काफ़ी ब्रॉड है, काफ़ी लेंदी है। तो जनरली ऐसी गाड़ियों में कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ ऐसी रह जाती है जो अर्गोनॉमिकली डिस्टर्ब कर सकती है, बट Hyundai की इस गाड़ी के साथ ऐसा कुछ नहीं है। चलिए अब बात करते हैं अपने अगले एस्पेक्ट की, जो कि है ड्राइवर्स कंफर्ट। तो ये इस टाइम मैं जो ड्राइव कर रहा हूँ ये Platinum वेरिएंट है और कुछ फीचर्स जो Signature वेरिएंट स्पेसिफिक है वो तो इसमें नहीं आते, but power adjustable seats, tilt telescopic adjustment, मेरी पोजिशनिंग, ऊपर से सीट्स का कंफर्ट, लेदर सीट्स लगाई गई हैं, ये सभी चीज़ें एडअप करती हैं मेरे कंफर्ट की तरफ। और गाड़ी की विड्थ भी इसमें काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले करती है, आप देख सकते हैं। और गाड़ी की लुक्स इस टाइम आप देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी इंपोजिंग लुक्स के साथ ये आती है। हालांकि क्रेटा से सिमिलैरिटीज़ इसमें रखी गई हैं, बट एक अपनी पहचान ये गाड़ी बिल्कुल बना लेगी। इसके बाद बात करते हैं इसकी एक्सेलरेशन के बारे में, पावर और पिकअप के बारे में। उसका रीज़न ये है कि आप में से काफ़ी सारे मेरे भाई जानना चाह रहे थे कि क्या 5 सीटर और 7 सीटर में सेम इंजन सेम पावर के साथ वो काम करके दिखा पाएगा जिसकी वो एक्सपेक्टेशन रखते हैं। तो दोस्तों इस बारे में मैं आपको कहना चाहूँगा कि लास्ट टाइम पेट्रोल चलाने के बाद भी आज इस डीजल को चलाने में मेरे को अलग ही मज़ा आ रहा है। और नो डाउट ये इंजन की बात ही एक अलग है, इतना रिफाइंड, इतना पावरफुल और टर्बो इंजन आपको पता ही है ज़्यादातर डीजल इंजन टर्बो के साथ ही आते हैं।
तो पावर और पिकअप के मामले में मैं बिल्कुल नहीं कह पाऊँगा आपसे कि ये गाड़ी किसी भी तरह से अंडर पावर है। हालांकि जब छः या सात लोग आप इस गाड़ी में बैठा लेंगे तो पावर में हल्का सा असर ज़रूर पड़ेगा, बट स्टिल अंडर पावर की डेफिनेशन सबकी अलग होती है और इस क्राइटेरिया में भी ये गाड़ी ईजीली पास हो जाती है। अब जब एक्सेलरेशन की बात हो गई है तो अगली बात होनी चाहिए ब्रेकिंग की, क्योंकि पावर के साथ आपको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है और ब्रेकिंग उस चीज़ को कवर करने में आपकी हेल्प करती है। बट दोस्तों, ब्रेकिंग से पहले आपको दिखाना चाहूँगा कितनी कन्वीनियंस ये गाड़ी प्रोवाइड करा रही है। मेरे को टाइट स्पेस में गाड़ी का यू टर्न लेना था और इसके कैमराज, इसकी ट्रांसमिशन और सभी चीज़ें मिल के मेरे एक्सपीरियंस को काफ़ी स्मूथ बना रही हैं। अब बात कर लेता हूँ इसकी ब्रेकिंग की। तो दोस्तों, ब्रेकिंग के एस्पेक्ट में भी गाड़ी पूरे नंबर लेके जाती है। उसका रीज़न है कि ब्रेकिंग में ये कहीं ना कहीं बेटर है आपकी क्रेटा वगैरह से, और उसका रीज़न है चारों डिस्क ब्रेक्स। तो बिल्कुल दोस्तों, अगर आप अपनी फैमिली ट्रिप पे इस गाड़ी को लेके जाते हैं तो स्पेस, कन्वीनियंस, फीचर्स के साथ साथ आपको एक ब्रेकिंग भी अच्छी प्रोवाइड होगी, जिससे आपका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है ओवरऑल। यहाँ आप देख रहे हैं मैं थोड़ी तेज़ स्पीड में टर्न ले रहा हूँ, उसका रीज़न है कि इस गाड़ी का बॉडी रोल चेक किया जाए। चलिए अब आपको इन केबिन दिखाते हैं कि बॉडी रोल के बारे में क्या कहना है मेरा इस गाड़ी के बारे में। तो यहाँ आप देख सकते हैं तेज़ स्पीड में मैं टर्न ले रहा हूँ और काफ़ी बड़ा टर्न है ये, और बॉडी रोल इस गाड़ी में वाकई देखने को मिलता है क्योंकि इतनी लेंदी गाड़ी है, व्हील बेस भी काफ़ी अच्छा है। बट दोस्तों काफ़ी कंट्रोल्ड है और काफ़ी सही मैनर में ये गाड़ी आपको रिस्पॉन्स करती है, ना कि काफ़ी अनकंट्रोलेबल हो जाती है। कुछ जो गाड़ियाँ आती हैं सिक्स या सेवन सीटर में, वो अपने बॉडी रोल से भी फेमस है। आप जानते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ, और अगर आप समझ गए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बताएं, नहीं समझे हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछें, मैं आपको आपका जवाब ज़रूर दूंगा। अब दोस्तों अगले पॉइंट पे जाने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो किसी भी तरह से हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलती रहे आपके लिए ऐसे और वीडियोस जल्दी जल्दी लाने की। चलिए अब आ जाते हैं अपने अगले पॉइंट पे, जो कि है एन वी एच लेवल्स। तो दोस्तों आप जानते हैं डीजल इंजन है और डीजल इंजन काफ़ी ज़्यादा फेमस होते हैं अपनी वाइब्रेशन, हार्शनेस, नॉइज़ की वजह से। और इस गाड़ी में कुछ अलग ही बात है, ये चीज़ें आपने नोट करी होंगी क्रेटा और सेल्टोस के रिव्यूज़ में भी कि ये डीजल इंजन जो पर्टिकुलर Hyundai प्रोवाइड कराता है 1.5 लीटर का, इसके एन वी एच लेवल्स वाकई काबिल तारीफ़ हैं और ये कहीं ना कहीं फील होती है कि आप डीजल नहीं एक पेट्रोल कार चला रहे हैं। अच्छा वैसे दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताएं कि इस गाड़ी की फ्रंट लुक ज़्यादा पसंद है या रियर लुक्स। मुझे दोनों काफ़ी ज़्यादा प्रोपोर्शनेट लगी और कहीं ना कहीं इंस्पिरेशन जिस गाड़ी से इसने ली है वो वाकई काफ़ी सही चीज़ है और काबिल तारीफ़ है।
अब जब सारी बातें हो चुकी हैं तो जिक्र कर लेते हैं इसके ड्राइविंग मोड्स का, क्योंकि अंडर पावर की डेफिनेशन अभी भी आपके मन में कहीं ना कहीं होगी कि क्या इको मोड में ये गाड़ी अंडर पावर फील होती है। तो दोस्तों, यहाँ भी आपका सवाल कवर कर देता हूँ मैं। इको मोड हो, नॉर्मल मोड हो या स्पोर्ट्स मोड हो, ठीक है, पावर और टॉर्क की फिगर्स में फ़र्क आता है, गाड़ी अब अलग तरीके से परफॉर्म करती है, बट जैसे आप अकेले ड्राइव कर रहे हैं, ट्रैफिक में ड्राइव कर रहे हैं, जहां आप पावर का यूज़ कर ही नहीं सकते, तो with touch of a button आप इस गाड़ी को इको मोड में डाल के यूज़ कर सकते हैं। और जहां आपको एक बैलेंस चाहिए परफॉर्मेंस और माइलेज का, वहां पे आप इस गाड़ी को नॉर्मल मोड में ड्राइव कर सकते हैं। हालांकि मैंने इस गाड़ी को ज़्यादातर नॉर्मल मोड में चलाया है और मेरे को नॉर्मल मोड में पावर की किसी भी तरह से कमी नहीं लगी है। और फाइनली अगर बात करूं स्पोर्ट्स मोड की, तो दोस्तों स्पोर्ट्स मोड में ये गाड़ी कहीं ना कहीं अपने राइवल्स की तरह ही परफॉर्म करती है और उसका एक बहुत बड़ा रीज़न है पावर टू वेट रेशियो। हालांकि इसके राइवल्स में एक बड़ा इंजन, ज़्यादा पावरफुल इंजन प्रोवाइड होता है। और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ इसके मेन राइवल्स जो कि है Tata Safari, Toyota Innova Crysta और साथ ही आपकी एमजी की हेक्टर प्लस के साथ। बट दोस्तों इस गाड़ी का वेट और इस गाड़ी की ओवरऑल पावर आउटपुट की अगर बात करें तो पावर टू वेट रेशियो के हिसाब से ये गाड़ी अपनी परफॉर्मेंस को, अपने प्राइस टैग को काफ़ी सही तरह से जस्टिफाई करती है। और कहीं ना कहीं अगर कंपैरिजन करें इसके सेगमेंट के बाकी गाड़ियों का, तो फीचर्स के मामले में और प्रीमियमनेस के मामले में Hyundai Alcazar आपको एक नंबर आगे ही मिलने वाली है, ये मैं श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ। और रिलायबिलिटी में भी Hyundai किसी भी और ब्रांड से पीछे नहीं है और यही रीज़न है कि ये गाड़ी बहुत जल्दी सड़कों पर दिखने वाली है और काफ़ी अच्छी तरह से सक्सेसफुल होने वाली है। दोस्तों अब चलते हैं अपने अगले एस्पेक्ट की तरफ, जो कि है इसका माइलेज। जी हाँ दोस्तों, डीजल इंजन लेने वाले ऑटोमेटिक की कन्वीनियंस के साथ कहीं ना कहीं डीजल इंजन के एक्स्ट्रा पैसे इसीलिए देते हैं ताकि उन्हें कन्वीनियंस के साथ साथ एक डिसेंट माइलेज मिल पाए। फीचर्स वगैरह सब सेकेंडरी है, मेनली रनिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा वेरी करती है और आजकल पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस आप सभी लोग जानते हैं काफ़ी ज़्यादा पार हो रहे हैं एक लेवल से। बट स्टिल इस गाड़ी की माइलेज आपको मैं ईजीली बता सकता हूँ कि ये गाड़ी आपको कहीं ना कहीं 14 से 16 के बीच प्रोवाइड करा जाएगी, जिस भी कंडीशन में आप इस गाड़ी को चलाएं। ये माइलेज एक सिक्स सेवन सीटर एसयूवी के हिसाब से बिल्कुल भी कम नहीं है। आप चाहें या कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको आपकी क्रेटा वगैरह से कितनी माइलेज अचीव हो रही है। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं मैं इस गाड़ी का माइलेज टेस्ट करूं तो वो चीज़ भी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि माइलेज टेस्ट भी आपके लिए जल्दी से जल्दी लेके आया जाए। अब बात कर लेते हैं कुछ अदर एस्पेक्ट्स की, बट उससे पहले मैं एक और बार चेक करना चाहूँगा कि वाकई क्या इस गाड़ी में बॉडी रोल इतना कॉन्फिडेंस प्रोवाइड करा पा रहा है। इतनी लंबी गाड़ी सेगमेंट में सबसे बड़ा व्हील बेस होने के बाद कि आपका कॉन्फिडेंस कहीं भी लूज़ ना हो। तो यहाँ आप देख सकते हैं वापस से तेज़ स्पीड में एक टर्न लिया है मैंने। और दोस्तों बॉडी रोल की तारीफ़ करना चाहूँगा, Hyundai की तारीफ़ करना चाहूँगा, यहाँ पे काफ़ी कंट्रोल्ड मैनर में ये गाड़ी चलती है।
अब बात करते हैं अपने अगले एस्पेक्ट की, जो कि है सस्पेंशन सेटअप। तो दोस्तों, सस्पेंशन सेटअप इस गाड़ी का कंफर्ट की तरफ रखा गया है और इस चीज़ को भी टेस्ट कर लेते हैं हम अपने एस्पेक्ट्स में। तो सबसे पहले तो इस गाड़ी को थोड़ा सा रोड से नीचे उतार के देखते हैं, जहाँ पे रोड स्मूथ नहीं है और एक तरह से कच्ची सड़क की तरफ, और फिर आपको बताते हैं। हालांकि कैमरा में कितना जस्टिस हो पाएगा वो मैं आपको नहीं कह सकता, बट स्टिल एक बार मैं गाड़ी को नीचे उतार लेता हूँ और फिर आपको बताता हूँ कि ओवरऑल कैसा रिस्पॉन्स मेरे को फेस हो रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं थोड़ी सी वाइब्रेशंस गाड़ी में आपको दिख रही होंगी क्योंकि कैमरा इस टाइम हिल रहा है। बट दोस्तों, जिस तरह से हैंडलिंग इस गाड़ी ने यहाँ पे दिखाई है, वाकई सस्पेंशन सेटअप भी इस गाड़ी में एक नंबर लगाया गया है। इस साइड से आपको एक बार चेकआउट करा देता हूँ कि डुअल स्पीड ब्रेकर्स पे केबिन में कितने झटके कन्वर्ट होते हैं। आप ड्राइवर को नोट कर सकते हैं उन्होंने अपनी पोजीशनिंग किस तरह से होल्ड करी थी। और रेयर से आपको दिखा देता हूँ कि ओवरऑल गाड़ी कितनी हिलती है किसी भी तरह के झटकों पे। तो दोस्तों, यहाँ भी ये गाड़ी कहीं ना कहीं एक अच्छा स्कोर लेके जाती है, क्योंकि क्रेटा और सेल्टोस के डिफरेंस की बात है। आप नोट कर चुके होंगे पहले भी, आपने सुना ही होगा कि सेल्टोस का सस्पेंशन थोड़ा स्टिफ रखा गया है और क्रेटा का सस्पेंशन सेटअप थोड़ा सा कंफर्ट की तरफ ट्यून्ड है। सेम चीज़ इस गाड़ी के साथ भी जाती है और ये चीज़ एक पॉजिटिव बन जाती है इस गाड़ी का। और अब सारी बातें हो चुकी हैं, बट स्टिल अगर आपका कोई भी सवाल रह गया हो तो आप बेझिझक होकर कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। हम आपके सभी सवाल पढ़ रहे हैं और उसका जवाब भी देंगे। बाकी आप Hyundai की किसी भी गाड़ी की टेस्ट ड्राइव या इन्फॉर्मेशन लेने के लिए सनराइज़ Hyundai Pandav नगर में कांटेक्ट कर सकते हैं। वो आपको पूरा असिस्ट करेंगे और आप चाहें तो हमारा रेफरेंस भी दे सकते हैं फॉर अर्ली डिलीवरीज।
मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक सीट बेल्ट लगाए रखें और अपना ध्यान रखें।